सभी को जैन दोस्तों आप सभी का हार्दिक सोगत है जैन दी रियक्शन्स पे आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छी होंगे तो आज अम आपके लिएक लेटेस्ट और एक बहुती सेंस्टिव टॉपिक के उपर एक वीडियो लेकर आए हैं जिसमें आप देखें जिका जो कि अपने दंदार और बेबाक अंदास के लिए जानी जाती है तो ये वीडियो काफे इंपोर्टेंट होगी आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा तो उसे अन तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिसे लेटेस इंपोर्टेंट और नॉलिजवल वीडियो लाते रहें जैहिंद जैभारत हमारे साथ हैं जी नाजिया इलाई खान आजकल बहुत बिजी हैं लेकिन थैंक्यू सो मच नाजिया कितने बिजी शेडियो से आप मुझे टाइम दे देती हैं थैंक्यू सो मच बन्नेमात रम भा में दिखाई दे रहे हैं हम लोग एंडिस्टैंड करना चाहेंगे यह संदेश खाली जो एक केस चल रहा है और यह भी का गया है कि अभी मैं देख रही थी या गूगल का रही थी न्यूस तो उसमें के मोधी जी जो हैं उन लोगों से विक्टम से जो हैं वो मिलने के लिए और महिलाओं को तारगेट किया गया है जो से आती हैं शेडियूल कास्ट और शेडियूल ट्राइब से आती हैं और खास करके वो हिंदू हैं उनको तारगेट किया गया है जिन माता बेनों और बेटियों के हाथ में शाखा पॉला है पैर में आलता है बिच्छिया है माते प दुर्भाग है हम लोगों का कि पश्रिमंगाल की जो मुख्यमंत्री है वो महिला है और दुर्भाग इस बात की अब का भी है कि जो सांसद है वहां की नुसरत रोही जहान जैन वो भी एक महिला है और मैं आपको पहले एक चीज़ पता देना चाहती हूं कि आप लोगों को हमेशा अवेसी के द्वारा पता चलता होगा कि भारत में मुसल्मान जो है वो बहुत सहमे हुए हैं सिसके हुए हैं उनके साथ बहुत अत्याचार होता है उनके साथ बहुत गलत काम होता है उनको बो परनमुल की मुख्या मम्ता बैनेट जी साहिबा है और नुसरत रोही जहान जैन जो मेंबर ऑपार्लिमेंट है उन्हें के बहुत लाड़े नेता है वो शेक्षा जहां 12 में यह दोहजारबाराघ में दो मुसल्मान भाईयों ने बलातकार किया ऐस्थाइस्था पंदर्ण雅ने चोर्च के अंदर अंदर में अपने भाषन में और अपने पॉलिटिकल मीटिंग्स में अपने गवर्मेंट की मीटिंग्स में कहा है लव अफेर होता है प्रेगनेंट हो जाती है उसको बलातकार नहीं बोला जाता है यह एक महिला मुख्यमंत्री कहती है आज देश इतनी तरखी कर रहा है पाकिस्तान से लोग बैठे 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 भारत की तरखी के गुनगान गा रहे हैं मजबूर हो गए हैं कि अब तो बोलना ही पड़ेगा क्योंकि भारत सच में तरखी कर रहा है और इसी भारत में एक पश्चिम मंगाल है जहांके कई जिलों में आज तक मीठा पानी नहीं पहुंचा ह इसी भारत इसी बढ़ते हुए तरखी आफ़ता भारत में एक संदेश खाली है जहांकि सड़के आज तक नहीं बनी है पूरे पूरे बशीर हाट में एलेक्टिक सिटी आज तक नहीं पहुंची है मुदी जी की योजनाओं से वंचित रखा गया है वहांके वहांके लोगो को आज योजनाओं सड़क ग्राम योजना के तहट सड़के और शहर इसी में फर्क नजर नहीं आता है हमारे भारत में लेकिन जब हम पश्रमंगाल पहुंचते हैं तो में कॉलकाता सिटी आपको बिलकुल लगेगा सिन प्रोवांस लगेगा आपको या आपको कराची लाह और में गलियों में फाइरिंग हुई है एक जीजा ने साले को फाइरिंग करके वो निकल गया तो उसी तरह के से पश्रमंगाल के लोग जब रात में सोते हैं तो सीरिया की तरह बंबारी सुनते हैं और जब रात रात को सुभा उठते हैं तो महिलाओं के बलादकार की पश्रमंगाल में कल जिसको डेमोक्रेसी का फोर्थ पिलर कहा जाता है मीडिया आप भी मीडिया से हैं क्या हुआ अगर पाकिस्तान से हैं आपको भी अपना मान सम्मन बहुत प्यारा होगा और जब प्रोफेशन में दुवारा हम लेते हैं तो उस इसाब से मीडिया अगर बारत का है या पाकिस्तान का है, मीडिया मीडिया एक फैमिली हो जाती है. तो फोर्थ पिलर का हाल कल क्या किया गया है, वो में दिखाती हूं आपको. यह मीडिया के साथ पश्चिम मंगाल की मुख्यमंत्री करवा रही है हैं और बलादकारेंगेंगेंगें बलादकारी अपने आचल में छुपते हैं। तब तो फिर भई औरतों का कोच सुनवाई नहीं हो सकता है। अब मैं आपको दिखाना चाहूंगी जिस संदेश कहाली में मास बलादकार हुआ है. दसदार से उपर माता बहनों का बलागतार हुआ है वहां कि सामसद क्या कर रही है यह मैं आपको दिखाना चाहती हूं और यह देखना सब के लिए बहुत जरूरी है अब मैं दिखाना चाहती हूं कि जिस दिन मा बहने साथ फरवरी से लेकर के आज 19 फरवरी तक जोली फैला करके राज्य सरकार से अपने इंसाफ की भीग मांग रही है उस साथ फरवरी से जो महिलाएं रो रही है कलप रही है क्योंकि वही शेक्षा जहां के विस्तर पर मा को भी खिलोना बनाया गया बेती को भी खिलोना बनाया गया और नतनी को भी खिलोना बनाया गया है और ऐसे आलम में महिला सांसाद मेंबर ऑफ पार्लेमेंट हग डे, टेडी डे, किस डे, वैलेंटाइन डे, सब कुछ उन्होंने मनाया है मगर नाजिया इतना कुछ होता रहा, दस हजार से उपर लोगों के इस किसम का रेप हुआ, कोई कुछ बोला क्यों नहीं, किस बात का अंतिजार कर रहे थे? प्राइडे के दिन मैं भी गई थी, संदेज काली, पश्यमंगाली, मुझे एंटर नहीं करने दिया गया, उल्टे में मेरे उपर जिस तरह से पाकिस्तान में मुसल्मान मर्दों के हाथ में पत्थर होता है, अभी हमने हल्दिवानी में देखा, शाहिन बाग में देखा, पश्यमंगाल के पुलीस के हाथ में पत्थर्वाजी हुई है, मेरी गाड़ी पर, मुझे एंटर नहीं करने दिया गया है, भारते जन्ता पार्टी के लेटर अपॉजिशन है, सुवेंदु अधिकारी जी, उनको एंटर करने नहीं दिया गया, जो पश्यमंगाल के राज भारते जन्ता पार्टी के स्टेट प्रेसिडेंट और मेंबर अपॉर्लिमेंट है, उनको मार पीट करके उनको हॉस्पिटल पहुचा दिया गया, और आज, आज हॉनरेबिल सुप्रिम कोर्ट ने कहा, कि सुवो मोटो हाई कोर्ट को लेना पड़ेगा कलकते के, और तब ज लिलास आंसदों की एक टीम भेजी, उनको एंटर करने नहीं दिया गया, मार पीट करके भगा दिया गया, रेखा जी, जो नाशनल वोमेंट कमिशन की चेर परसन है, उनको भेजा गया, उनको भी एंटर करने के लिए नहीं दिया गया, उनको भी मार पीट करके भगाने की वो उन्होंने अपनी इज़त और जान बचा करके वो आई डीजीप से बात करने की रेखा जी ने कोशिश की पर उनको दो फोन आ गया डीजीप सहब को और डीजीप सहब ने साफ इंकार कर दिया कि वो शेक्षा जहां से रिलेटिट कोई बात नहीं करना जाते हैं राशन इस कि अपिसर्स होते हैं एरफोर्स वगारा वाले आर्मी ओफिसर्स होते हैं उनको भी होस्पिटलाइज करना पड़ा यह वही पश्रम मंगाले जहां सी बी आई को लॉक अप कर दिया जाता है सी बी आई ऑफिसर को तो इतना आसान नहीं है कि पश्रम बंगाल में अगर कोई एक महिला उड़ करके खड़ी होती है और वो कहती है कि मेरे साथ अत्याचार हो रहा है या मेरा बलाकार हुआ है तो पहले यह हो जा जाता है कि बलाकार किया किसने है अब जब पता चल जाता है पश्रम मंगाल की सरकार को कि बलाकार करने वाला मुसल्मान है तो उसके बाद तो कोई सुनवाई हो ही नहीं सकती है महिला को या तो सुसाइट करना पड़ेगा और या तो वाला कारक करवाने के लिए अपने घर की एक-एक बहु बेटियों को परोसना पड़ेगा दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को अपने अंतक देखा होगा और हमेशा की तरह नाजिया लाए खान जी का दंदाल अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा जहां पे नाजिया खान जी ने आपको बारे में आपके क्या विचार हैं आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिकर जरूर बताए और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिसे लेटेस्ट इंपोर्टेंट और बहुत ही जाता इंफोर्मेटिव वीडियो लाते रहे तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी दमदार और इंपोर्टेंट वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए जय हिंद जय भारत